हेलो फ्रेंड्स आप सभी कैसे हैं तो यहां फ्रेंड्स हम डिसक्स करेंगे अपने फिफ्थ टॉपिक ऑफ इस इंटरस्टिंग कोर्स के बारे में जिसका टाइटल है वर्पेस पोस्ट रस्ट एपियस एंडपॉइंट्स बिल्कुल फ्रेंड्स जैसे के हम चानते हमारे वर व्रपेस, रस्ट एप्यस, एंडपॉइंट्स और उनके यूसे ऐस के बारे में तो यहां पर इस पूरे कोर्स को समझने के लिए सीखने के लिए हम किसी मॉड़िल को पिक करेंगे फर एक्जामठल पोस्ट मॉडिल हम उनके सारे इनके endpoints को analyze करेंगे और use करेंगे inside our third party application development ताकि इनके endpoints को हम किस तरगे से use कर सकते हैं on the basis of request method हम सही तरगे से implement कर पाएं और सीख पाएं inside our application development process तो यहां friends अब हम क्या करने वाल हैं तो simple हम क्या करेंगे post model के सारे routes को फर्स्ट हम open करेंगे उनको analyze करेंगे उनके endpoints को on the basis of request method types then decide करेंगे कि which route is for which operation type तो यहां friends इसे पारे मेरे छोटी से request है प्लीज वीडियो को like करना एक प्यारा सा comment करना चाल्ड को subscribe करना अब क्या करते हैं चलते हैं अपने endpoints तो first मैं जाओंगा प्राउसर पे और यहां पर जो हमारे पास URL that is called w-json इसे टाइप करने के बाद हमारे पास सारे के सारे endpoints आने माले इसाइड इस राउट साथ साथ हम देख पाएंगे हमारे पास कुछ properties हैं जैसे कि name description URL अब क्या करेंगे अब यहां friends हम इसका duplicate tab open कर लेते हैं open करने के बाद after this w-json forward slash हम टाइप करेंगे developi forward slash v2 just hit enter अब यहां पर यह जो properties थे हमारे पास यह जो basic properties थे वो सारे गायब हो चुकें inside this route URL अब यहां पर exact हमारे पास सारे अगर सारे endpoints है जिन endpoints को हम यूज कर सकते to perform any specific type of operation तो यहां फ्रेंज जैसे कि हम जानते हैं इस पूरे course में हम सीखने वाले समझने वाले concept of WordPress trust API's endpoints तो यहां पर इनके endpoints के concept को समझने के लिए हम किसी model को pick करेंगे for example post module तो यहां फ्रेंज हम post module के सारे endpoints का ने जानने करेंगे on the basis of request method type or देखेंगे, decide करेंगे which request type and endpoint for which type of operation तो यहां पर गारिक्री ने करिंगे first हम सर्च करते सुग थे च्रूल अप ने सर्च करेंगे wpv2 post just hit enter तो हम देखेंगे here we have the first API endpoints here we have the second API endpoint, third API endpoint, fourth API endpoint, fifth API endpoint, fifth API endpoint, sixth API endpoint and finally completed because here we have the pages module तो यहां देख पहेंगे हमारे पास काफी सारे endpoints है और काफी सारे parameters भी है like reasons here we have auto saves साथ हमारे पास कुछ extra parameters है जैसे कि numeric value जो हम URL में pass कर सकते हैं तो यहां friends अगर हम बात करें for example in APIs और endpoints को हम use करना चाहें किसी भी third party application में तो किस तरह किसे कर सकते हैं तो जो हमारी first requirement है what will be the API URL तो यहां friends अगर हम बात करें API URL के बारे में तो यहां पर हम इस complete URL को first copy कर लेते हैं चलते हैं एडिटर में एक new tab open कर लेते हैं और इसे हम paste कर देंगे paste करने के बाद let's say API URL यहां पर है हमारे पास project URL उसके बाद forward slash wpjson forward slash wp forward slash v2 so for example हम इस API को use करना चाहते हैं तो हम क्या करेंगा इसे हम copy करेंगे कॉपी करने के बाद यहां put कर देंगे अब यहां से जो last keyword that is post हम इसे cut कर देंगे forward slash हम इसे paste कर देंगे so यहां पर जो first API URL है of this first endpoint that is project URL, wpv2 और यहां उने वाला है post अब next question है कि इस API URL को हम कौन कौन से request matter के थू हिट कर सकते हैं like हमारे पास तो काफी सा request method होते हैं for example get request type, post request type, put or patch request type and delete request type तो बात है कि इस API को हम किस request method से use कर सकते हैं तो यहां पर अगर हम बात करें request methods के बारे में तो चलते हैं API endpoints इस object में इसे हम open कर लेते हैं तो देख पाएंगे इस वाले API URL को हम hit कर सकते हैं using two request methods that is get request type and post request type copy कर लेंगे, copy करने के बाद हम put means paste कर देख पाएंगे this is our API URL and here we have request methods as get and post अगर बात करें के get request का क्या purpose है तो obviously अगर हम get request इस API URL को hit करें तो इसका मतलब जितने भी post हमारे WordPress में exist करते हैं, all posts will be get listed अब यहां पर कोई दूसरे parameters भी है कि हम pass कर सकते हैं while calling this API using get request type चलते हैं इनके endpoints के अंदर, अब यहां देख पाएंगे after this methods, यहां पर हमारे पास endpoints area के अंदर दो object हैं, the first object belongs to get request type and second object belongs to post request type अब यहां पर get request को use करते वक्त कौन कौन से arguments या parameters use कर सकते हैं या कहें post request के basis पे इस URL में कौन कौन से parameters हम pass कर सकते हैं, receive कर सकते हैं सारे के सारे informations यहां इस object के अंदर stored हैं for example हम first open करते तो देख पाएंगे using get request type हमारे पास कुछ arguments हैं जैसे कि जो भी post हम list करने वाले, get करने वाले, पर page हमें कितना चाहिए कोई search के basis से results को filter करना है, काफी कुछ देख पाएं authors के basis पे कौन से authors को include करना है, exclude करना है तो सारे के सारे details हमारे इन सारे के सारे offset format में है तो simply इस API को consume करना है, request method को choose करना है, parameters को use करना है और according to that data को set करना है So this is really very useful कि हम इनके endpoints को इनके document के basis से बिल्कुँ easy तरिके से use कर पाएंगे अब यहां friends हम इस first offset को close करते है, then open करते है, post request type देख पाएंगे Obviously, simple सा concept है कि इस module को अगर हम hit करें, post request type, post request का simple सा concept होता है It means we are going to create some resource, हम कोई data को create करने वाले हैं So create करने के लिए, इसका मतलब हम post को create करने वाले हैं, अपने इस API URL, post request के basis पे So कौन कौन से parameters को हम pass कर सकते हैं So while creating any post using this request method type, अगर हम बात करें, parameters के बारे में तो यहां friends हम देख पाएंगे Arguments के अंदर हम date pass कर सकते हैं, date GMT pass कर सकते हैं, slug है, status है, status है, values है जैसे हम any status values को use कर सकते, password, title, means हर एक की, उसका description, किस तरह की values को हम pass कर सकते कौन से values को, means mandatory है, कौन से option है, सारे parameters बिलकुल well documented है inside this wordpress json object, हम सारे के सारे details को यहीं से analyze कर सकते हैं, और उनके according है में use कर पाएंगे, किसी भी third party application में when we are using all these endpoints, so finally friends, on the basis of all these analysis हम कह सकते हमारे post के according हमारे पास कुछ endpoints है, जैसे कि for example, to retrieve a post हमारे तो URL होगा, that is project URL, WPJSON, उसके बाद होगा WPV2 post, इसका क्या purpose होगा, अगर मिस URL को हिट करें using get request type, it will retrieve a list of posts, so यहां friends, इसी pattern है बात करें अपने next API के बारे में that is of retrieve single post data, so API URL क्या होगा, API URL will be something called project URL, WPJSON, WPV2 post and then we have to pass post ID, it will retrieve a single post by its ID value, जलते ब्रोशर पे, तो यहां देखाएंगे हमारे पास second API endpoint है, that is WPV2 post and here we have post ID, इसे open कर लेते हैं, तो देखाएंगे, this API URL will be hit using all these request methods like get request, post request, put or patch request and delete request, अब in methods का क्या use है for these API endpoints, सारे details available हैं, inside this complete offset, इसी तरीके से बात करें अपने next operations के बारे में, for example data को create करना हो, like post create करना हो, already हमने discuss किया हुआ, the API URL will be prosact URL, develope json, develope v2 post, उस URL का हम hit करेंगे using post request type, कौन कुन से parameters पास करने, तो simply browser पी जाएंगे, हम इसे open करेंगे, अपने इस endpoints के अंदर से second object को on करेंगे, means open करेंगे that is of post, और arguments के अंदर जो जो values हैं हमारे पास, उनके description, उनके required के basis हम उनसे pass कर सकते और obviously, by putting all values, we can create a post using its endpoint, then इस तरिके से हमारे पास endpoints होंगे to update a post and delete a post, so यह पूरा का पूरा जो complete series हम देखने वाले, सीखने वाले, यह काफ़े interesting है, अभी तो फिलाल हम analysis कर रहे है about post API endpoints, next video से जह हम इसे use करेंगे, तो यह काफ़े interesting होने वाला है, कि इन APIs को endpoints को access करके, किस तरगे से data manipulations के task को हम perform कर सकते हैं, using our thought party API application, so finally friends, यहाँ इस वीडियो तक आने के बाद, हमारे सारे basics concepts जो थे हैं about WordPress, Rust APIs endpoints काफ़े हद तक clear हैं, अब next video से हम देखेंगे, अगर इन APIs को use करना हो, तो किस तरगे से use कर सकते हैं, with JWT authentication, so please video को like करना, एक प्यारा सा comment करना, channel को subscribe करना, हम मिलते हैं अपने next amazing video में, so for this video session guys, thank you for watching and have a great day.